अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। नमस्ते, Alpneeta's show में आपका स्वागत। पिछले पार्ट 48 और 49 में हमने कुछ वोकेबुलरी वर्ड्स हिंदी में से अंग्रेजी में सीखे थे और मैंने कहा था कि यह वोकेबुलरी वर्ड्स हम तीन भागों में देखने वाले हैं। तो आज का भाग तीसरा यानी हमारा पार्ट नंबर 50। आज भी हम कुछ नए वोकेबुलरी वर्ड्स हिंदी में से अंग्रेजी में सीखने वाले हैं। यह वीडियो देखते देखते वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो अब भी करो और बेल आइकन भी प्रेस करो। तो चलो ज़्यादा समय न बिताते हुए हमारा पहला शब्द है अध्यात्म या फिर आध्यात्मिकता, यानी S P I R I T U A L I T Y, spirituality. ठीक है, नेक्स्ट जिज्ञासा या फिर कुतूहल, इसको कहते हैं C U R I O S I T Y, curiosity. Next है हर गली में, यानी I N in E V E R Y every L A N E lane, in every lane. Next नियोजन करना, मतलब P L A double N E D plan. ठीक है, अगला है मंदिर या फिर तीर्थस्थल या फिर पवित्र स्थान। ठीक है, इसको कहते हैं H O L Y holy P L A C E place, holy place या फिर S H R I N E shrine, holy place या फिर श्राइन। नेक्स्ट यात्रा का खर्च या फिर प्रवास खर्च, इसको कहते हैं T R A V E double L I N G travelling E X P E N S E S travelling expenses. ठीक है, अगला देखते हैं अनुशासनहीनता, मतलब क्या, जिसको कोई शिस्त नहीं होती है, बेशिस्त कहते हैं, उसको क्या कहते हैं हिंदी में, अनुशासनहीनता, मतलब I N D I S C I P L I N E indiscipline. Next आप इनडिसिप्लिन्ड भी कह सकते हो, डी भी लगा सकते हो एंड में। ठीक है, अगला है जी मचलाना। हमें कभी-कभी वॉमिटिंग जैसा फील होता है, उल्टी जैसा फील होता है, तो उसको बोलते हैं जी मचलाना, मतलब F double E L feel N A U S E A nausea, feel nausea.
नेक्स्ट, सुंदरता या फिर सौंदर्य मतलब B E A U T Y beauty या फिर L O V E L I N E double S loveliness. अगला है संरक्षण या फिर रक्षण, उसको कहते हैं P R O T E C T I O N protection. ठीक है, तो इस तरह से आज हमने हिंदी में से अंग्रेज़ी में कुछ वोकेबुलरी वर्ड्स सीखे। तो ऐसे देखा जाए तो हमारे पार्ट नंबर 48, 49 और 50 में से हमने टोटल 30 वोकेबुलरी वर्ड्स हिंदी में से अंग्रेज़ी में सीखे। इन वर्ड्स की बहुत बहुत प्रैक्टिस करना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब अब भी करना और बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलो फिर मिलते हैं Alpneeta's show के अगले पार्ट में। धन्यवाद।